तीन दशकों से Kashmir घाटी में कश्मीरी पंडितों पर अत्याचार होता रहा है। हाल ही में तीन आतंकियों द्वारा दक्षिणी Kashmir के त्राल में नगर पार्षद बीजेपी नेता Rakesh Pandita की हत्या कर दी गई। Rakesh Pandita की हत्या कर आतंकी संगठनों ने इशारा किया है कि उन्हें आज भी कश्मीरी पंडितों की घाटी में वापसी खटकती है। यही कारण है कि वे फिर आतंकवाद की जड़ें मजबूत करने की नाकाम कोशिश में जुटे हुए हैं। दरअसल घाटी में आतंकवाद के चलते Rakesh Pandita का परिवार 1990 में पलायन के बाद Jammu आ गया था। 2020 में यानी 30 साल बाद Rakesh Pandita फिर से त्राल लौटे, जहां उन्होंने और उनकी पत्नी ने बीजेपी की टिकट पर स्थानीय निकाय का चुनाव लड़ा और दोनों जीत भी गए थे। इसी तरह Kashmiri Pandit समुदाय के कई लोग विभिन्न राजनीतिक दलों से जुड़कर घाटी में सक्रिय हैं। यही कारण है कि आतंकवादियों के गढ़ में हिंदुओं की मौजूदगी उन्हें नागवार गुजरती आई है। इससे पूर्व भी ये आतंकी कई Kashmiri Pandit नेताओं को मौत के घाट उतार चुके हैं। पिछले वर्ष जून में इसी तरह सरपंच अजय पंडिता की अनंतनाग में हत्या की गई थी। अजय पंडिता और Rakesh Pandita दोनों ही जाने माने चेहरे थे, जो कश्मीरियों को वापस लाने के कार्य में लगे हुए थे। वहीं सरकार की तरफ से भी पुरजोर प्रयास किए जा रहे हैं कि किसी भी तरह कश्मीरियों को वापस लाया जा सके। इसी बीच Rakesh Pandita की मौत के बाद एक बार फिर कश्मीरी पंडितों की सुरक्षा संदेह के घेरे में है। आखिर कब तक Kashmiri Pandit इसी तरह अपनी जान गंवाते रहेंगे? आखिर कब तक वह आतंकियों की गोलियों का निशाना बनते रहेंगे? इसी तरह की खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में नई खबर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।